हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं PHP के अंदर ब्रेक और Continue स्टेटमेंट के बारे में। ये दोनों स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, इसलिए इंटरव्यूज के अंदर भी बहुत बार पूछी जाती हैं। और जब भी आप PHP के प्रोजेक्ट में काम करोगे ना, इन दोनों स्टेटमेंट का यूज आपको बहुत बार करना पड़ सकता है। सो पूरी वीडियो को ध्यान से देखना, एक एक चीज को अच्छे से समझना, बहुत काम आने वाली वीडियो है। सबसे पहले बात करेंगे कि ब्रेक स्टेटमेंट को कैसे यूज कर सकते हैं लूप के साथ, फिर बात करेंगे Continue स्टेटमेंट के बारे में, दोनों के एग्जाम्पल्स को रन करके देखेंगे, एग्जीक्यूट करके देखेंगे, कुछ ट्रिकी इंटरव्यू क्वेश्चंस भी डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारी PHP की प्लेलिस्ट है, 29 वीडियोस आ चुकी हैं, अप्रोक्सीमेटली 50-60 वीडियो और भी आने वाली हैं। हर एक टॉपिक के साथ इंटरव्यू क्वेश्चन डिस्कस करते हैं और लास्ट में एक प्रोजेक्ट भी कवर करने वाले हैं। सो पूरी प्लेलिस्ट इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से देखना और आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि ब्रेक स्टेटमेंट क्या होती है और उसको कैसे यूज करते हैं लूप के साथ। देखो, जब भी आप लोग अपने कोड की एग्जीक्यूशन को स्टॉप करना चाहते हो तब आप ब्रेक स्टेटमेंट का यूज करते हो। मान लो आप एक लूप रन कर रहे हो और एक किसी कंडीशन के ऊपर जब वो कंडीशन मैच हो जाएगी या फिर वो आपका कोई स्पेसिफिक केस आएगा तो आप उस लूप को बीच में ही ब्रेक करना चाहते हो। जैसे कि आपका लूप चल रहा है जीरो से लेके दस तक और आपको वो किसी सिचुएशन के ऊपर, किसी कंडीशन के ऊपर उस लूप को दो या तीन बार एग्जीक्यूट होने के बाद में वहीं पे स्टॉप करना है, तो आप ब्रेक का, ब्रेक स्टेटमेंट का यूज कर सकते हो। ठीक है, अब प्रैक्टिकली मैं आपको अभी करके दिखाऊंगा। अब बात करते हैं Continue की। अगर आप आपके लूप में से किसी एक स्टेप को मिस करना चाहते हो, मान लो कि आप जीरो से लेकर दस तक लूप चला रहे हो, आप चाहते हो कि थर्ड या फिर फोर्थ स्टेप बीच में मिस हो जाए, तो आप उसके लिए Continue स्टेटमेंट यूज कर सकते हो। अब इनके हम लोग एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं कोड के साथ। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। फाइल का मैं यहाँ पे नाम रख लेता हूँ, let's say break and continue dot P H P, right. तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, एक PHP का टैग लगाऊंगा और एक सिंपल सा PHP का लूप भी रन करके देखूंगा, राइट। तो मैं यहाँ पे फॉर लूप लगाता हूं, डॉलर आई, ये स्टार्ट होगा हमारा जीरो से, कब तक चलेगा, dollar I less than ten, ten तक चला देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। फिर हम लोग इसको इंक्रीमेंट करेंगे डॉलर आई आई। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, बस मैं यहाँ पे एक एको कर देता हूँ और इसको प्रिंट करता हूँ डॉलर आई को। अब ताकि ये पूरी इसे अलग-अलग लाइन के अंदर भी दिखे, राइट, एक लाइन के अंदर पूरा प्रिंट ना हो जाए, तो मैं इसका यहाँ पे एक बी आर टैग भी लगा देता हूँ। सो अब हम लोग क्या करेंगे, आ, ये सेव कर दिया हमने, हाँ जी सेव कर दिया। सो अब यहाँ पे आके ट्यूटोरियल्स के ऊपर जाएंगे एंड break and continue पे क्लिक करता हूँ, तो आप देख सकते हो जीरो से लेके नौ तक वैल्यू प्रिंट हो गई। दस तक करनी है तो आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे इक्वल टू लगा दो, ये दस तक भी चली जाएगी, ठीक है। अब मान लो मैं चाहता हूं कि जैसे ही मेरा लूप पांच के ऊपर आए या फिर छह के ऊपर आए तो ये लूप वहीं पे रुक जाए, उससे आगे बढ़े ही ना, राइट। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहां पे लगाओ इफ Dollar I equal equal to five, अगर ये फाइव के ऊपर है तो ये यहाँ पे ब्रेक कर जाए। ब्रेक का मतलब है कि लूप वहीं पे स्टॉप हो जाए। अब देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। मैं यहाँ पे आया और मैंने इसको रन करा तो देखो ये पांच के ऊपर ही रुक गया। अब आप ऐसा क्यों करोगे? अगर आपको मान लो यहीं पे ब्रेक ही करना है तो आप यहाँ पे पांच पे ही रोक देते, राइट। बट देखो जब हम लोग एक प्रोजेक्ट के अंदर लॉजिक लगाते हैं ना, उसके अंदर बहुत अलग-अलग तरीके के लॉजिक हो सकते हैं। मान लो कि आपके पास एक यहाँ पे ऊपर भी एक वेरिएबल हो कि जितनी बार यूजर चाहता है उतनी बार, मान लो एक यहाँ पे है यूजर्स यूजर नीड, ठीक है, आपने दस बार चला रखा और यूजर की नीड है पांच बार, तो आप यहाँ पे करोगे dollar I equal to user need. मैं जस्ट एक एग्जांपल ले रहा हूँ, वेरिएबल का नाम आप कुछ भी रख लेना, राइट। तो इस केस के अंदर आप उसको बीच में रोक सकते हो। अच्छा यहाँ पे क्या हुआ, अच्छा ये मैंने सेमीकोलन लगाना भूल गया। मैंने आपको बताया था ना मैं जेएस में भी काम करता हूँ तो बहुत बार सेमीकोलन लगाने भूल जाता हूँ, सॉरी फॉर that, right. तो इस तरीके से आपको बीच में अगर लूप को ब्रेक करना हो तो आप ब्रेक स्टेटमेंट का यूज कर सकते हो, राइट। ऑलराइट, तो एक तो हमारा केस बन गया ये ब्रेक का। देन हम लोग एक बात कर लेते हैं Continue के बारे में, राइट। तो मैं अगेन यहाँ पे एक फॉर लूप बनाऊंगा। मैं इसको कॉपी क्यों नहीं कर रहा, बिकॉज जितनी बार आप ज्यादा लिखोगे ना उतनी बार आपकी ज्यादा प्रैक्टिस होगी और, और कोड के अंदर आप फ्लुएंट होते जाओगे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ आई, यहाँ पे करता हूँ मैं सिंपली जीरो, देन लूप हमारा कहाँ तक चलेगा, लेट से आपका लूप चल रहा है अभी दस तक ही मान लो, कोई दिक्कत नहीं है, इक्वल टू दस कर लो यार। देन आई प्लस प्लस करेंगे और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एको डॉलर आई, ये प्रिंट हो जाएगा। अगर मैं बी आर टैग नहीं लगाऊंगा तो एक ही लाइन में प्रिंट कर देगा यार, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे मैं डॉलर लगाना भूल गया, यहाँ पे डॉलर लगाया and here we go, right. तो एक लाइन में प्रिंट कर दिया। हम चाहते हैं कि ये नेक्स्ट लाइन के अंदर आए हर बार आउटपुट, तो मैं यहाँ पे बी आर टैग लगा देता हूँ, right, and here we go, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पे थर्ड स्टेप मिस हो जाए इसके अंदर से, राइट। तो आप क्या कर सकते हो, if dollar I equal equal to three, तो आप यहाँ पे सिंपली क्या करोगे, Continue. और अब देखो यहाँ पे Continue के बाद में सेमीकोलन लगाना मत भूलना, मैं भूल जाता हूँ। वन टू थ्री फोर है ही नहीं। और ऐसा नहीं, यहाँ पे आप मल्टीपल भी लगा सकते हो, जैसे कि और अगर डॉलर आई की वैल्यू है, डॉलर आई की वैल्यू है मान लो सेवन, तो भी ये Continue हो जाए, यानी कि बीच में रुक जाए। अब देखो dollar I equal equal to, right, तो अब देखो यहाँ पे तीन भी नहीं है और सात भी नहीं है। सो जब कैसे हुआ, जब आई की वैल्यू तीन हुई या सात हुई तो बीच में यहीं से लूप वापस चला गया, वो इसने लूप स्किप कर दिया, आप ये कह सकते हो, राइट, और बाद में आगे चलता रहा। एक चीज आपको ध्यान रखनी है जो बहुत बार ट्रिकी क्वेश्चन बना के इंटरव्यूज के अंदर पूछा जाता है। आपने यहाँ पे क्या करा, कॉपी करके इस तरीके से पेस्ट कर दिया, और अब देखो आप वैल्यू सारी की सारी प्रिंट हुई, थर्ड भी प्रिंट हुआ और सात भी प्रिंट हुआ। क्यों? क्योंकि आ, हमने स्किप करने से पहले ही चीजों को प्रिंट करवा दिया था। अगर आपको स्किप करनी होती हैं चीजें तो आप ऊपर करो, या फिर आप ये भी कह सकते हो जैसे आपने कुछ कोड यहाँ पे लिखा और कुछ कोड यहाँ पे लिखा, इस कोड के लिए आप स्किप करवाना चाहते हो, इसको एग्जीक्यूट करना चाहते हो, सो जिसके लिए स्किप करवाना है उससे जस्ट पहले लिख दो। और अगर पूरे के पूरे लूप को आप स्किप करना चाहते हो तो कहाँ पे लिखोगे, टॉप के ऊपर। तो इसमें से कुछ ना कुछ इंटरव्यू क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लास्ट में लगा देंगे, ये पहले लगा देंगे और बोल देंगे Continue आपको पहले यूज करना चाहिए, लास्ट में यूज करना चाहिए, कोड में कहाँ करना चाहिए, ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ऑल राइट, एक चीज और भी आती है, जैसे कि हमने क्या करा अभी, अगर मैं ये पूछूं कि बिना कंडीशन के Continue लगा दोगे तो क्या होने वाला है, ये क्वेश्चन बन सकता है। उस केस के अंदर आप क्या बोलोगे कि कुछ भी प्रिंट नहीं होगा, बिकॉज हर बार जो लूप है हमारा स्किप हो जाएगा, हर बार लूप स्किप हो गया और कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ, राइट, इस तरीके से। All right, so that's all for this part. इसमें कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। आई होप आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें सीखने को मिली होंगी। और आने वाले पार्ट के अंदर हम लोग ये देखने वाले हैं कि एक लूप के अंदर लूप कैसे लगा सकते हैं, राइट, यानी कि नेस्टेड लूप कैसे कर सकते हैं और उसके साथ break and continue स्टेटमेंट्स कैसे कर सकते हैं, वो भी डिस्कस करने वाले हैं। सो वो भी काफी इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है। ऑल राइट, सो अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज कर लो, वीडियो को लाइक भी कर दो, कमेंट सेक्शन में फीडबैक दे दो। ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब आप अप्रिशिएट करते हो तो, राइट। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर भी है। Thank you guys, thank you so much for watching this video.